तो देखिए SIP इनफ्लोज साढ़े चौबीस, पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का मंथली इनफ्लो आता हुआ हमारे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस, हमारे रिटेल तो जम के डटे खड़े नजर आ रहे हैं।
आशीष, आई थिंक आज से सात या आठ महीने पहले की बात है, आपने यही सवाल मुझसे पूछा था, तब रिटेल की SIP ने 16,000 करोड़ क्रॉस किया था और उस 16,000 करोड़ की सिग्निफिकेंस क्या थी? उस 16,000 करोड़ का मतलब था दो बिलियन डॉलर, है ना? हमने ये बात की थी दो बिलियन डॉलर। अब आप देखिए एक बिलियन से दो बिलियन जाने में कितना टाइम लगा मार्केट को, लेकिन दो बिलियन से तीन बिलियन आने में कितना कम टाइम लगा। चौबीस हज़ार पाँच सौ करोड़, मतलब पहली बार इतिहास में रिटेल का SIP इनफ्लो तीन बिलियन डॉलर क्रॉस कर चुका है। जी हाँ, थ्री बिलियन डॉलर। और ये थ्री का फोर बिलियन डॉलर मुझे लग रहा है उससे भी जल्दी होगा। जब जीएसटी के नंबर्स एक लाख करोड़ पहली बार क्रॉस किए तो लगा था ना कितना बड़ा नंबर है, उसको एक का डेढ़ और डेढ़ का दो कितनी जल्दी हुआ। तो वो ऐसे ही ये जो होता है ना, ये वेल्थ इफेक्ट होता है, ये अपने आप इस तरीके से नंबर्स बढ़ते रहते हैं। तो ये मुझे लग रहा है कि और आगे जाके इसके ऊपर आएगा। हालांकि एक चीज़ इंटरेस्टिंग थी, अगस्त के मुकाबले ओवरऑल Equity इनफ्लो थोड़ा कम हुआ। ओवरऑल Equity इनफ्लो नाइन परसेंट कम हुआ है, अड़तीस हज़ार दो सौ बारह करोड़ के मुकाबले चौंतीस हज़ार तीन सौ तिरानवे करोड़ हुआ है। उसका मैं आपको कारण बताता हूँ। लार्ज कैप में थोड़ा सा कम हुआ है, छब्बीस सौ करोड़ से घटकर सत्रह सौ उनहत्तर करोड़ पर आया है मंथ ऑन मंथ। हालांकि मिड कैप और स्मॉल कैप में अभी भी ठीक ठाक निवेश है। स्मॉल कैप में बत्तीस सौ से घटकर तीन हज़ार इकहत्तर हुआ, लेकिन मिड कैप में तीन हज़ार चौवन से बढ़कर इकतीस सौ करोड़ हुआ। तो मिड कैप और स्मॉल कैप पुट टुगेदर अभी भी ठीक ठाक है। ईटीएफ में इनफ्लो कम हुआ है, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। आई थिंक इसका एक कारण है। आई थिंक थीमेटिक फंड्स में पहले बहुत इनफ्लो आया था और कई लोगों ने पैसिव इन्वेस्टिंग काफ़ी की थी, वो थोड़ी सी कम हुई है, वो दस हज़ार करोड़ से घटकर थ्री एट्टी वन करोड़ रह गई है। लेकिन मैं जिस नंबर पे सबसे ज़्यादा तवज्जो देता हूँ वो होती है SIP, क्योंकि SIP आपको बताती है, SIP इन्वेस्टर जो होता है ना, वो सबसे, जिसे कहते हैं स्टेबल इन्वेस्टर होता है, उसे फ़र्क नहीं पड़ता मार्केट ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है, तभी तो SIP करता है, मार्केट को टाइम करने की गलती नहीं करता वो इन्वेस्टर। और सबसे ज़्यादा पैसा वही बनाता है, ये भी मैं आपको लिख के दे रहा हूँ, सबसे ज़्यादा पैसा SIP इन्वेस्टर बनाता है इस मार्केट में या किसी भी मार्केट में, क्योंकि वो डिसिप्लिन के साथ इन्वेस्ट करता है। तो वो नंबर जो थ्री बिलियन डॉलर के क्रॉस है, वो मुझे कॉन्फिडेंस दे रहा है कि मार्केट में अभी भी काफ़ी बाइंग इंटैक्ट है।
हाँ, ये कितनी बार चर्चा भी हुई थी। वैसे भी इन फंड्स के पास भी खूब पैसा साइडलाइन में, ज़्यादा घबराने का नहीं। बहुत मीनिंगफुल डिप्स भारतीय बाजार में आएंगे नहीं आएंगे तो शैलो करेक्शंस आएंगे और पैसा डिप्लॉय होने के लिए मार्केट्स में उतरेगा, रह रह के वही दिखता है बार बार। और ये है हमारे SIP इनफ्लोज, ये है हमारे रिटेल के इनफ्लोज, DIS के इनफ्लोज का जलवा। तीन बिलियन डॉलर्स मंथली इनफ्लोज अब हम उस मार्क को पहुंचते हुए।